हेलो नमस्कार दोस्तों तो स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करने वाले हैं इंडिया में मिलने वाली पांच बेस्ट हीरो ब्रैंड की साइकल्स के बारे में दोस्तों आपका कोई भी परपस हो चाहे आप उसको फिटनेस के लिए लेना चाहते हैं या फिर आप उसको कैस्वल सीटी राइट के लिए लेना चाहते हैं या फिर आप उसको ओफ रोडिंग के लिए लेना चाहते हैं तो चलिए दोस्तो वीडियो शुरू करते हैं और देखते हैं इंडिया में मिलने वाली 5 Best Hero Cycle दोस्तो नमबर 5 पे है Hero Kyoto इसके अंदर आपको मिलता है 26 इंच का Wheel Size और इसका जो फ्रेम है वो है 18 इंच का इसका फ्रेम जो है वो बना हुआ है Stainless Steel से और दोस्तो इसके जो साइकल है यह सूटेबल है 5 फीट 4 इन से लेके around 6 फीट तक के लोगों के लिए इस साइकल के अंदर आपको front और rear में V-brakes देखने को मिलते हैं और दोस्तो इसके जो seat है वो आती है quick release के साथ दोस्तो quick release वेक ऐसा mechanism होता है जिसके अंदर आपको seat को adjust करने के लिए किसी भी tool की जरूत नहीं बढ़ती आप उसको अपने हाथों से ही उपर नेचे adjust कर सकते हैं के अंदर आपको non slip pedals मिलते हैं जिसको पर आपको एक अच्छी grip मिलती है जिससे कि दोस्तो जब भी आप इस cycle को ride करेंगे तो आपके जो pair है वो इन पे से नहीं फिस लेंगे इस cycle को पर आपको मिलती है एक साल की warranty और दोस्तो इस cycle का जो price वो है around 5,800 रुपे के आसपास दोस्तो इस वीडियो में जित्ते भी cycles में आपको दिखाने वाला हूँ उन सभी के जो prices है वो चेंज होते रहते हैं कभी कम या कभी ज़्यादा तो सभी के जो links है मैं आपको description box में दे दूँगा वहाँ पर जाके आप इनके जो current prices चल रहे होंगे इनको चेक कर लेना दोस्तो नमबर चार पर है hero sentiago इस cycle के अंदर आपको मिलता है 26 inch का wheel size और दोस्तो सबसे अच्छी बात यह है कि इस cycle के अंदर आपको मिलते है double wall alloy rim दोस्तो जो double wall alloy rim होते हैं यह stainless steel के जो rim आते हैं generally उनके मुकाबले ज़्यादा durable होते हैं इस cycle के अंदर आपको 18 inch का frame size मिलता है और दोस्तो इसका जो frame में वो बना हुआ है stainless steel से दोस्तो जो cycle है यह suitable है पांच फिट चारें से लेके आराउंड 6 फिट तक के logo के लिए इस cycle के अंदर आपको front और rear में weep decks देखने को मिलते हैं और दोस्तो इसके पैडल से उनके अंदर आपको reflector मिलते हैं जो कि जब भी आप night ride करेंगे तो काफी काम आते हैं और दोस्तो पैडल से यह anti-skid पैडल थे तो इनके पर आपको grip भी काफी अच्छी मिलने वाली है इस cycle को पर आपको मिलती है एक साल के warranty और दोस्तो इस cycle का जो price वो है around 5500 रुप है दोस्तो यह एक hybrid cycle है तो अगर आपको road और off-roading के लिए एक अच्छी कम price में cycle चाहिए तो इसके उपर दो फ्रेम में वो बना हुआ है stainless steel से यह cycle दोस्तो शूटेबल है पांच फीट चारें से लेकर आराउंड 6 फीट तक के लोगों के लिए और इस cycle के अंदर आपको front और rear tire में V-brakes देखने को मिलते हैं दोस्तो सबसे अची बात है कि cycle के अंदर आपको dual suspension मिलता है मतलब आपक को एक शौकर वाली cycle चाहिए तो आप इसके उपर जा सकते हैं इसके अंदर आपको quick release वाली seat मिलती है और दोस्तो इस cycle के उपर आपको मिलती है एक साल की warranty इस cycle का प्राइस है वो है around 7200 रुपे के आसपास exact price के लिए दोस्तो लिंक से आपको description box में मिल जाएंगे और दोस्त इसके अंदर आपको जो wheel मिलते हैं वो मिलते हैं tubular wheels यह दोस्तो जो road bikes होती है उसके अंदर आपको मिलते हैं यह थोड़े से पतले होते है normal tire के मुकाबले तो दोस्तो अगर आपको generally road के उपर cycle चलानी है तो आप इसको consider कर सकते हैं इस cycle के अंदर आपको 18 inch का frame मिलता है जो क इस cycle को पर hero आपको देता है एक साल की warranty दोस्तो इस cycle के जो price है वो है around 8500 रुपे और दोस्तो अगर आपको एक काफी budget के अंदर road bike चाहिए तो आप इसको consider कर सकते हैं दोस्तो नमबर एक पे है hero growler इसके अंदर आपको 26 inch का wheel size मिलता है और दोस्तो इसके अंदर आपको 17 inch का frame जो कि बना हुआ है stainless steel से यह cycle suitable है 5 feet 4 inch से लेके around 6 feet तक के logo के लिए और दोस्तो इस cycle के अंदर आपको front और rear दोनों tire के अंदर disc brake देखने को मिल जाते हैं जो कि काफी अच्छी बात है दोस्तो इस cycle के अंदर आपको front में suspension मिलते हैं और इस cycle के अंदर आपको 21 speed का gear system जो कि दो और दोस्तो अगर आपको एक proper budget के अंदर MTB cycle चाहिए जिसके अंदर आपको disc brake suspension और gear system मिल जाए वो भी कम price पे तो दोस्तो आप इसको consider कर सकते हैं और दोस्तो आज के लिए बस इतना ही वीडियो में दिखाएगे information अगर अच्छी लगी तो please वीडियो को like करें और इसी तरह सब्सक्राइब कर सकते हैं वीडियो में दिखाएगे सभी cycle के लिंक आपको description box मिल जाएंगे वहाँ पर जाके आप इनको खरीच सकते हैं धन्यवाद दोस्तों